Ayodhya में Ram mandir के bhoomi pujan को कई लोग secularism के विरुद्ध बता रहे हैं। कुछ लोगों ने तो इसे secularism की हत्या तक कह दिया है। लेकिन कौन सा secularism? वही secularism जिसे आपातकाल के समय संविधान में जोड़ दिया गया था। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे संविधान निर्माता जो पूर्ण रूप से secular थे, उन्होंने कभी इस शब्द को प्रस्तावना में जोड़ने का विचार क्यों नहीं रखा? क्योंकि वे जानते थे कि भारत की मूल प्रकृति क्या है। भारत की संस्कृति में जो हिंदू मूल्य निहित हैं, वे सभी धर्मों के प्रति समान आदर और सहिष्णुता का भाव रखते हैं। ऐसे में वे किसी औपचारिक शब्द को जोड़ने की बजाय चाहते थे कि भारत, भारत के हिंदू इस चीज का भार उठाएँ कि भारत को एक secular राज्य बनाए रखा जा सके। लेकिन फिर जब संविधान में ये शब्द जुड़ा तो इसका संदर्भ ये नहीं था कि भारतीय राज्य धर्म से अलग होगा, बल्कि ये था कि हर धर्म से भारतीय राज्य की समान दूरी होगी। लेकिन इस समान दूरी, दूरी के सिद्धांत का कभी पालन नहीं हो सका। इनफैक्ट जो secularism की परिभाषा अल्पसंख्यकों के अनुसार सही थी, उसे ही secularism माने जाने लगा और इसी तरह सेलेक्टिविटी का जन्म हुआ और जिससे स्यूडो secularism अस्तित्व में आया। और आज जब राम जन्मभूमि पर निर्णय पूरी न्यायिक और लोकतांत्रिक प्रक्रिया से गुजरने के बाद भगवान राम के पक्ष में गया है, तब इसे गलत बताना इस सेलेक्टिविटी का ही एक उदाहरण है। सेलेक्टिविटी इसलिए क्योंकि कई निर्णय ऐसे हैं जो उनकी संवेदनाओं के अनुरूप थे तो उसे उन्होंने स्वीकार कर लिया, लेकिन जो हिंदू बहुसंख्यक के अनुरूप गए उन्हें उन्होंने गलत बता दिया। अब ये देखना होगा कि ये जो सेलेक्टिविटी है उसका क्या प्रभाव हुआ भारत में। इस सेलेक्टिविटी के कारण निरंतर हिंदुओं पर दबाव बना रहा कि वे अपने secular मूल्यों का प्रदर्शन करते रहें। ऐसे में कुछ डाइल्यूशन भी हुआ, जैसे हमने देखा कि कई मंदिरों के बाहरी दीवारों पर जीसस क्राइस्ट भी देखने को मिलते हैं। इसी प्रकार के कुछ और डाइल्यूशन हुए secular बनने की दिशा में, और ऐसा माने जाने लगा कि जो व्यक्ति एक हिंदू होने पर गर्व महसूस करता है वह secular नहीं हो सकता। लेकिन वास्तविकता इससे कोसों दूर है, क्योंकि हिंदू मूल्य secularism के भाव को सिखाते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म बहुवादी है, यह अब्राहमिक मतों की तरह एकेश्वरवादी नहीं है। हमारे यहाँ 33 करोड़ देवी देवताएँ हैं और उसके अलावा यदि कोई उनमें से भी किसी को नहीं पूजना चाहता तो वह नास्तिक बन के भी रह सकता है। हमारे यहाँ हम मांसाहार और शाकाहार दोनों को स्वीकार करते हैं। इसी प्रकार जो ईश्वर के अस्तित्व में ही विश्वास नहीं रखता उसके लिए भी हिंदू धर्म में स्थान है। इस प्रकार जो व्यक्ति एक पत्थर को शिवलिंग मानता है उसके लिए भी स्थान है, और जो शिवलिंग तक को सिर्फ पत्थर मानता है उसके लिए भी स्थान है। वहीं अब्राहमिक मतों के अनुसार उनका कोई एक ईश्वर है और उसी को सबको मानना चाहिए। और जो ये कलह हुई धर्म और अब्राहमिक मतों के बीच, वह इसी मूल अंतर के कारण हुई।
और इसके बाद क्या हुआ? हमने देखा कि भारत के इतिहास में कैसे आक्रांताओं ने हमारी संस्कृति, हमारे मंदिर, इनको नष्ट करने का प्रयास किया, लेकिन इसके बावजूद भारत अपने मूल्यों से नहीं डिगा। हमने कई लोगों को आश्रय दिया। बहुत सारे लोग शरणार्थी के रूप में भारत आए, पारसी आए गुजरात में, जहां एक हिंदू राजा ने उन्हें आश्रय दिया। ऐसे ही पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने जब चीन में बौद्धों का नरसंहार किया तो दलाई लामा के साथ हजारों बौद्ध भी भारत आए। ऐसे ही सेंट थॉमस ईसाई केरल में आकर बसे। और भी बहुत उदाहरण है यहूदियों के जो मालाबार कोस्ट में आकर बसे। इसके बावजूद भी हमें बार-बार हमारे secular मूल्यों को सिद्ध करना पड़ता है, बार-बार इसे दोहराना पड़ता है। और साथ ही हिंदू धर्म को तीन चीजों का भय भी है। एक भय तो ऐतिहासिक घावों का है, दूसरा भय है कि इस secular राज्य में हम विक्टिम ना बन जाएं, और तीसरा भय है विस्तारवादी धर्मों से जो विश्व के अलग-अलग कोनों में निरंतर विकास कर रहे हैं और भारत में भी ये गहरी पैठ बना रहे हैं। ऐसे में क्या किया जाए ये नहीं जानते, लेकिन कम से कम हमें ऐतिहासिक भूलों को स्वीकार करना चाहिए। हिंदू न किसी से क्षमा की उम्मीद कर रहे हैं, जैसे जर्मन लोगों ने यहूदियों से क्षमा मांगी, ऑस्ट्रेलिया में अबोरिजिनल यानी कि वहां के मूल निवासी और आदिवासियों से क्षमा मांगी गई। ऐसे ही विश्व के अन्य स्थानों पर क्षमा का प्रचलन हुआ, लेकिन भारत में किसी क्षमा की ना आशा की जा रही है ना अपेक्षा की जा रही है। बस ये मांग की जा रही है कि कम से कम इतिहास में जो हुआ उसे व्हाइट वॉश करने की जगह वैसा का वैसा दिखाया जाए और साथ ही बार-बार हिंदुओं को secular मूल्य सिखाने का प्रयास न किया जाए, क्योंकि हमने देखा कि अन्य जो मुस्लिम बहुसंख्यक देश हैं वहाँ secularism नहीं है, लेकिन भारत जो एक हिंदू बहुल देश है वहाँ secularism है, क्योंकि हिंदू धर्म secularism मूल्यों को सिखाता है।